और दो साल कोरोना की जद में आए गणेश उत्सव के लिए इस बार थोड़ी सी राहत है खनवा में एक भी कोरोना पॉजिटिव मरीज नहीं है और ऐसे में लोग उत्सव को लेकर काफी उत्साहित है सुबह से लोग बाजार पहुंची हैं गणेश प्रतिमाई जो हैं उन्हीं पसंद कर रहे हैं लोगों का कहना है कि इस बार बपा से प्रात्ना करेंगे कि कोरोना माहमारी से पूरी तरहां से छुटकारा मिले हमारे समवादत ने इसका जायजा लिए रिपूर्ट देखी दस दिनी गणेश उस्तो की आज से शुरुआद हो रही है और गणेश उस्तो को लेकर लोगों में उस्ताह भी नज़र आ रहा है दो साल कोरोना की जद में रहने के बाद इस साल थोड़ी राहत है और आप देख सकते हैं इस समय खंडवा की जो करशिव पजमंडी है यहाँ पर दुकाने सजाई गई है और लोग गनपती पपा की प्रतिमाएं पसंद करने के लिए बड़ी संख्या में यहाँ पहुँच रहे हैं प्रसाशन ने इस बार गाइडलाइन ताई की है और उस गाइडलाइन का पालन करना है देखिए यहाँ पर हर कोई गनपती पपा की पसंद करके मूर्तियां यहाँ से ले जा रहे हैं कहीं प्रकार की प्रतिमाएं जो है यहाँ पर लाई गई है हम कुछ लोगों से बात करने के कोशिश करेंगे कि इस बार किस तरह का उसा है सर आपका नाम बदाईए सुमु व्यास किस तरह का उस्ता है लोगों में प्रजिमाओं को प्रजिए इस बहुत बहुत अच्छा उस्ता है तो आपका नाम बदाईए कि सब कुछ अच्छा रहे और मेरे साथ पर रहे तो सब की अपनी अपनी मांग है और बपा की प्रतिमाएं जो है पसंद करने के लिए बड़ी संख्या में लोग यहां पर आ रहे हैं आपको हम पूरा नजारा यहां का दिखाना चाहेंगे कि यह पूरा प्रांगन जो है भड करने के लिए यहां पर आ रहे हैं और सबसे बड़ी बात है कि इको फ्रेंडली प्रतिमाओं के प्रती जो है लोगों का रुजहान बढ़ा है कुछ और शद्धालों से बात करने की कोशिश करेंगे मैं आपका नाम बदाई किस तरह का उस्ताइज बार गनेश बहुत अच् कुछ सोचा नहीं कोरोना खतम हो जाएं तो लोगों की आसे और भगवान से यह प्रातना इदबार करेंगे कि वेश्विक महामारी कोरोना से जल्द रहत मिले